एक नया COMPUTER खरीदते वक्त आपको क्या चीजें ध्यान में रखनी चाहिए। मैं इसके और भी एपिसोड बनाऊंगा जहां पर एक नया लैपटॉप, एक नया फोन और एक जो भी नई चीज खरीदते वक्त क्या ध्यान में चीजें रखनी चाहिए। आज हम बात करें कंप्यूटर्स की मेरे दोस्त, तो क्या गलती नहीं करनी चाहिए। जब आप COMPUTER खरीदने जाओ तो एक ही दुकान से जो रेट आपको मिले वहां से उठा लो, ये गलती नहीं करनी चाहिए। आपको तीन चार दुकानों पर जाकर प्राइसेस लेने चाहिए और बेस्ट से बेस्ट स्पेक्स लेनी चाहिए और लेटेस्ट से लेटेस्ट लेनी चाहिए। कई बार क्या होता है कि, और ये गाइड सिर्फ लोकल दुकानों पर ही वैलिड है, मैं यहाँ पर उन लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ जो ऑनलाइन पार्ट्स खरीद के खुद से असेंबल करते हैं। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ उन लोकल दुकानों से जाकर जो आप लेते हो, जैसे आपके COMPUTER की कोई शॉप है तो ऐसी जगहों पर, या आप ऑनलाइन पे भी इसको लागू कर सकते हैं थोड़ा सा फेरबदल करके, जहाँ पार्ट्स सस्ते मिल रहे हैं आपको, राइट राइट, जहाँ लेटेस्ट मिल रहे हैं वहां से आप ले सकते हैं। So the main point is कि आपको जाके दो तीन दुकानों पर या दो तीन वेबसाइटों पर चेक करना है कि जो पार्ट आप लगाना चाहते हो, जो सीपीयू आप खरीदना चाहते हो, जो पावर सप्लाई चाहिए, जो कैबिनेट चाहिए, सेम मॉडल जो आपको चाहिए, वो कहां पर सस्ते में मिल रहा है, कहां पर प्रोसेसर सबसे लेटेस्ट मिल रहा है। ये गलती ज्यादातर लोग करते हैं कि जब आज के वक्त में वो अगर COMPUTER बना रहे हैं या खरीद रहे हैं, वो प्रोसेसर आज से तीन चार साल पुराना लेते हैं। क्यों भाई? अगर आप अभी बना रहे हो तो अभी के हिसाब से लो। अगर बजट आपकी प्रॉब्लम नहीं है और आपको मैक्सिमम परफॉर्मेंस चाहिए और आपको ऐसा COMPUTER चाहिए जो आपको ज्यादा दिन लास्ट करे, तो आपको सीपीयू लेटेस्ट लेना चाहिए। जैसे अभी कौन सी जनरेशन चल रही है वो देखो, अभी इंटेल ने, एएमडी ने लेटेस्ट प्रोसेसर कौन सा लॉन्च किया है, लेटेस्ट जनरेशन की बात कर रहा हूं मैं, चाहे वो राइजन थ्री है, राइजन फाइव है, इंटेल का I three है, आई फाइव है, आई सेवन है, I nine है, डजेंट मैटर, जो भी लगाना है वो सबसे लेटेस्ट होना चाहिए। पैसे की प्रॉब्लम नहीं है तो मैं रिपीट कर रहा हूं इस चीज को। उससे यह होगा कि आगे आने वाले वक्त में आपका COMPUTER ज्यादा लास्ट करेगा, क्योंकि सीपीयू एक ऐसी चीज होती है COMPUTER बिल्डिंग में जो कि सबसे छोटी और सबसे महंगी होती है। तो इसमें अच्छी इन्वेस्टमेंट सबसे पहले मैंने इसलिए बोला कि करनी है। अगली चीज कि आपको जो मदरबोर्ड लेना है वो ऐसा लेना है जो उसमें अपग्रेडेबिलिटी के चांसेस ज्यादा हों। आपको ऐसा मदरबोर्ड नहीं लेना जो कि मैंने गलती की है जिसमें एक रैम की या दो रैम की ही स्टिक हो। आपको ऐसा मदरबोर्ड लेना है, आप माइक्रो एटीएक्स ले लो, फुल एटीएक्स, जो भी फॉर्म फैक्टर लेना है ये आपके ऊपर है, बट मेक श्योर कि उसमें रैम की स्टिक्स लगाने की और अलग-अलग पोर्ट्स लगाने के ज्यादा ऑप्शन आपको मिले। इससे साइज थोड़ा बढ़ जाएगा, फॉर्म फैक्टर चेंज हो सकता है, अंडरस्टैंड, लेकिन आपको ज्यादा अपग्रेडेबिलिटी के ऑप्शन मिलेंगे। आप ज्यादा रैम स्टिक्स लगा सकते हो नियर फ्यूचर। अभी आप अगर दो स्टिक लगा रहे हो, एक स्टिक लगा रहे हो तो ठीक है, आगे आप बदल तो सकते हो, ज्यादा लगा तो सकते हो। सो लेटेस्ट से लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और अपग्रेडेबिलिटी के चांसेस ज्यादा रहने चाहिए अगर आप कोई नया COMPUTER बना रहे हो तो।
अगली चीज मैं आपको बोलना चाहूंगा, पावर सप्लाई। जी हाँ, पावर सप्लाई आप नॉर्मल ले सकते हो, डिसेंट, बट चीप क्वालिटी की मत लेना। कई बार ऐसी आजकल चाइनीज पावर सप्लाई आ रही है जो बहुत सस्ती होती है, लोग पैसा बचाने के लिए एक सस्ती पावर सप्लाई लगा देते हैं, ज़्यादा वोल्ट वगैरह दे देती है, ज़्यादा वोल्टेज दे देती है, तो आपके सारे कंपोनेंट जल जाते हैं। तो अगर आप ऐसे फालतू कंपोनेंट इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर वारंटी पीरियड में भी नहीं आते, वो जल के ख़त्म हो जाते हैं, फिर आपका बहुत भारी नुकसान हो जाएगा। इस चीज़ को अभी आप ध्यान रखें। अब ज़्यादा पैसा कीबोर्ड और इन सब में ज़्यादा वेस्ट ना करें। और अगर आपके पास बजट कम है तो, लिमिटेड बजट है तो आपका जो मेन बजट लगना चाहिए वो आपके डब्बा बनाने में। डब्बा बनाने में मतलब मेन जो आपका कैबिनेट के अंदर जो मेन चीज़ है COMPUTER की, जी नहीं, COMPUTER की मेन चीज़ मॉनिटर, माउस, कीबोर्ड नहीं है, ये सेकेंडरी चीज़ें हैं, ये बाद में भी अपग्रेड की जा सकती हैं और ये इतनी कॉस्टली नहीं रहती अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो तो। तो आपको जो मेन पैसा लगना चाहिए वो, कई लोग क्या करते हैं, भैया प्रोसेसर थोड़ा वीक वाला लगा दो, कोई बात नहीं पुराना लगा दो, पर मेरा कीबोर्ड अच्छा होना चाहिए, आरजीबी वाला होना चाहिए। <laughs> आरजीबी से परफॉर्मेंस नहीं बढ़ती मेरे दोस्त, लेकिन आजकल सस्ते में भी मिल जाते हैं और ये चीज़ें। तो पहले मेन उस डब्बे को पैसा उसमें लगाओ, बाकी बाद में चीज़ आती रहेंगी। ये गलती आप बिल्कुल भी नहीं करना। अगली चीज़ ये है कि आपका जो जो COMPUTER बनाएगा वो कई बार आपको ऐसे गलत ऑप्शन दिखाएगा जिससे बोले ऐसा ये लगा लो, या ये वाला लगा लो, ये वाला लगा लो, इसमें बड़ा फैंसी हो जाएगा, ये भी चीज़ ले लो, वो भी चीज़ ले लो। आपको फालतू की चीज़ें बेचने की बहुत कोशिश करेगा। हो सकता है वो आपको एक वेबकैम भी लपेटने की कोशिश करे, हो सकता है वो आपको एक मॉनिटर अलग सा लपेटने की कोशिश करे जिसका ज़्यादा प्राइस बताए, वो आपको साइड में लगा के दे दे, इससे आपका ओवरऑल COMPUTER का जो प्राइस है वो बढ़ जाए। आपका काम ये है कि आप अगर बनवा रहे हो किसी से तो एक एक कंपोनेंट के प्राइस देखो और मार्केट प्राइस देखो, क्या कोई चीज़ में वो पैसा मार रहा है। ये ऐसा ही करते हैं, इधर पैसा नहीं तो उधर मार देते हैं, इधर पैसा नहीं तो उधर मार देते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान में रखने वाली बात है, ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी। अगली चीज जो आपको देखनी है स्टोरेज। आपका कम बजट है तो आप हार्ड डिस्क लगवा सकते हो, हार्ड डिस्क इस्तेमाल करना बुरी चीज नहीं होती, लेकिन एसएसडी जो होती है वो थोड़ी महंगी होती है। जी हाँ, ये सच बात है, एसएसडी महंगी होती है, लेकिन ये आपको लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए एक अच्छी इन्वेस्टमेंट है। तो अगर आपके पास पैसे की कोई इशू नहीं है, एसएसडी ही लगवाना, हार्ड डिस्क लगाने की गलती नहीं करना। लेकिन अगर आपको बजट की प्रॉब्लम है तो आप हार्ड डिस्क लगा सकते हो, सस्ती आती है, लेकिन थोड़ा सा पैसा देके अगर थोड़ा सा भी बढ़ा सकते हो ना मेरे दोस्त, एसएसडी ही लगवाना। इससे आपका COMPUTER कई गुना ज्यादा फास्ट हो जाएगा। Booting time, oh my god, are you kidding me, on करो तुरंत ऑन हो जाएगा। लेकिन हार्ड डिस्क लगाओगे तो लोड होगा, लोड होगा, थोड़ा लेट ऑन होगा, उसकी सब कुछ स्लो होगा। हार्ड डिस्क थोड़ा स्लो कर देती है COMPUTER को। लेकिन आप चाहें तो दोनों लगवा सकते हैं, जैसे एम डॉट टू वाला जो वो लगा सकते हैं आप, एस एस डी लगा सकते हैं, उसके बाद अपना सेटा उस पर पोर्ट पे आप हार्ड डिस्क लगा सकते हैं। स्टोरेज के लिए हार्ड डिस्क रख सकते हैं, सस्ती पड़ती है। और सी ड्राइव के लिए सिर्फ एक अलग अलग डेडिकेटेड एक एस एस डी रख सकते हैं, क्योंकि उसको फेल होने के कम चांसेस होते हैं, डेटा ज़्यादा सेफ होता है उसमें। हार्ड डिस्क फेल हो जाती है, तीन चार साल लाइफ होती है, उसके बाद नहीं चलती, कई बार वो और भी प्रॉब्लम हो जाती है। कोई फिजिकल हल्का सा मुड़ जाए, हिल जाए तो हार्ड डिस्क ख़राब हो जाती है, वाइब्रेशन से ख़राब हो जाती है। अगर COMPUTER पे थोड़ा ऐसी टेबल है जो थोड़ी सी हिलती है या Computer चलने में वाइब्रेशन होती है, COMPUTER के अंदर फैंस वगैरह चलते हैं तो वाइब्रेशन होती है, तो उससे हार्ड डिस्क खराब हो जाती है। अगर वो टाइटली नहीं कसी गई है तो भी खराब हो जाती है। तो मेक श्योर कि आप एसएसडी लगाएं। रैम के ऊपर भी ध्यान दें, कौन सा रैम लग रहा है, कोई सस्ती क्वालिटी का रैम तो नहीं लग रहा, क्या किसी अच्छी कंपनी का रैम है या ऐसे ही कोई भी रैम लगा दिया है, रैम की फ्रीक्वेंसी क्या है, कौन सा डेटा रेट पे है वो, डीडीआर कौन सा है, ये ध्यान दें। जितना डीडीआर ज़्यादा रहता है उतनी ज़्यादा स्पीड रहती है। लेकिन ये भी देख लें कि आपका मदरबोर्ड उसे सपोर्ट करता है, अगर खुद से बना रहे हैं तो, दूसरे वाला बना रहा है तो देख के ही बनाएगा। ये सारी चीज़ें हैं जो ध्यान देनी थी, जहाँ ध्यान देनी चाहिए आपको। प्राइस भी में देख लेना चाहिए आपको। तो ये सारी चीज़ें जो ध्यान देनी है एक नया COMPUTER बनाते वक्त। बाकी जो नॉर्मल चीज़ें जैसे स्क्रीन का साइज़ क्या है, ये तो आपको पता ही होगा भाई, जो स्क्रीन रखनी है। अब स्क्रीन में भी रेजोल्यूशंस होते हैं, जैसे कहीं आपको वो इतनी बड़ी स्क्रीन दे रहा है जो शायद सेवन ट्वेंटी पी ही है तो, तो सस्ती पड़ती है, लेकिन आपको ज़्यादा रेट पे दे दी। आपको अगर टेन एटी पी देखे तो देख के लो क्या रेजोल्यूशन है, क्या टेन एटी पी है या नहीं है। रिफ्रेश रेट देख के दो, अगर लेके के दो। अगर आपको गेमिंग के लिए चाहिए और आपको फिफ्टी हर्ट्ज़ की स्क्रीन दे रहा है तो फिर फ़ायदा ही क्या है। हाई रिफ्रेश रेट लेना चाहिए आपको, सौ से ऊपर हो तो ज़्यादा बढ़िया होता है, लेकिन रेट बढ़ जाएगा। कौन सा पैनल इस्तेमाल हो रहा है, कौन सी कंपनी का है, उसका मॉडल जाके गूगल पे देखो, इसका बेस्ट प्राइस क्या है, स्मार्ट बनो, ये सारी चीज़ें लेके COMPUTER को खरीदो। हम्म, चाहे आपका COMPUTER वाला साथ में फ्री पेन ड्राइव या माउस दे, वो मैटर नहीं करता, लेकिन जो चीज़ खरीद रहे हो वो अच्छी होनी चाहिए मेरे दोस्त। तो ये चीज़ अगर आप ध्यान दोगे तो भाई एक नया COMPUTER बहुत अच्छे से खरीद पाओगे, स्मार्ट तरीके से खरीद पाओगे। अगर आपको ऐसी वीडियो और चाहिए और कोई भी नई चीज़ खरीदने के लिए गाइड चाहिए, मुझे बताओ, मैं बनाऊंगा। <laughs> मैंने बहुत फेस की है ये सारी चीज़ें, तो मेरे जो एक्सपीरियंस है मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये मेरे सारे एक्सपीरियंस है, मैं आपको बता रहा हूँ अभी तक। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है, अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HACKING COURSES हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.